नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का udaan ias academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। मेरा नाम रवि गोयल है। दोस्तों, तो जैसा कि मैंने कल के वीडियो में कहा था कि आने वाले दिन में एक वीडियो आप सभी को मिलेगा जिसमें मेरे साथ में दैनिक भास्कर रायपुर के एक बहुत ही चर्चित व्यक्ति उपस्थित रहेंगे जो आप सभी से आने वाली भर्तियों के बारे में बातचीत करेंगे। तो जी हाँ, आज के इस वीडियो में मेरे साथ उपस्थित है दैनिक भास्कर रायपुर के एक सीनियर पत्रकार सुधीर उपाध्याय भैया। तो इनका जो एजुकेशन के क्षेत्र में पूरा कवरेज होता है, आप जो भी खबरें देखते हैं दैनिक भास्कर में, चाहे वो रोजगार के संबंध में हो, शिक्षा के संबंध में हो, तो अधिकांश खबरों का जो कवरेज है सुधीर भैया ही करते हैं। तो सुधीर भैया जाना पहचाना नाम है छत्तीसगढ़ में, रायपुर में दैनिक भास्कर का पूरा का पूरा एजुकेशन वाला क्षेत्र जो है ये संभालते हैं। तो भैया आज मेरे साथ में हैं, इनसे मैं बातचीत करूंगा कि कौन-कौन सी वैकेंसीज आने वाली हैं। पूरे क्रमवार मैं ऐसा चर्चा करूंगा कि cgpsc में कौन-कौन सी भर्तियां हो सकती हैं आने वाले समय में, व्यापम में कौन-कौन सी भर्तियां हो सकती हैं, व्यापम का जो अभी पूरा एक ठहराव दिख रहा है कि अभी कोई भर्ती ही नहीं आ रही है, उसका कारण क्या है, तो सारी बातचीत करेंगे। तो एक-एक करके सारी भर्तियों पर बातचीत चालू करते हैं। इसमें आज मैं आप लोगों से सब इंस्पेक्टर भर्ती परीक्षा की बात भी करूंगा, शिक्षक भर्ती परीक्षा की बात भी करूंगा, एडीओ, परिचारक, सारी बातचीत हो जाएगी और कहीं ना कहीं ये जानकारी आप लोगों के लिए बहुत ही फायदेमंद होने वाली है। तो सुधीर भैया का आज पहला ये वीडियो है कहीं ना कहीं हमारे प्लेटफॉर्म पर, तो मैं सबसे पहले तो सुधीर भैया का बहुत बहुत स्वागत करना चाहूंगा। स्वागत है भैया।
हम्म।
तो भैया हमारे जो बच्चे हैं, हमारे जो यूट्यूब के चैनल में जुड़े हुए बच्चे हैं, बहुत परेशान है। कहीं ना कहीं आप भी जान रहे हैं कि अभी वैकेंसीज आ नहीं रही हैं, व्यापम के एग्जाम भी कहीं ना कहीं हो नहीं रहे हैं, रुके, रुके हुए हैं।
हम्म।
cgpsc की भर्तियां भी देखा जाए तो एक ही भर्ती अभी दिख रही है, राज्य सेवा परीक्षा, जो कि हर साल की तरह हो रही है। और कौन-कौन सी भर्तियां, सबसे पहले मैं cgpsc परीक्षा की बात करूंगा भैया कि cgpsc परीक्षा में कौन-कौन सी परीक्षाएं हो सकती हैं।
cgpsc परीक्षा, cgpsc को लेकर अभी ये कहा जा सकता है कि दो नई भर्ती आने वाली है।
जी।
एक कोर्ट मैनेजर की, जो पहले हाई कोर्ट से आयोजित की जाती थी कोर्ट की वैकेंसी, इस बार पहली बार cgpsc से ये वैकेंसी होने जा रही है। इसके लिए प्रस्ताव cgpsc को मिल चुका है।
जी।
दूसरा उद्योग विभाग की वैकेंसी है। ये वैकेंसी प्रबंधन से संबंधित है, ये वैकेंसी भी आने वाली है। ये दो वैकेंसी मुख्य रूप से अभी आएगी, इसके लिए व्यापम प्रस्ताव मिल चुका है।
तो ये जो आप उद्योग का बता रहे हैं, कहीं ना कहीं ऐसा हो सकता है कि एडीआई की वैकेंसी हो, जैसा कि असिस्टेंट इंडस्ट्रियल डायरेक्टर का जो पद 2016-17 के आसपास भी मुझे याद आ रहा है कि एग्जाम हुआ था, उसके बाद अभी तक एग्जाम हुआ नहीं है।
हम्म, हम्म।
तो प्रबंधन के अगर क्षेत्र में ये वैकेंसी आ रही है तो बहुत ही अच्छा पद हो सकता है ये। तो एडीआई का पद बहुत ही बड़ा पद होता है, तो हो सकता है ये पद आए। तो जैसा कि भैया ने बताया कि दो वैकेंसीज बड़ी वैकेंसीज हैं, एक तो कोर्ट मैनेजर की वैकेंसी बता रहे हैं और एक कहीं ना कहीं उद्योग विभाग में एक बड़ी वैकेंसी आने की उम्मीद है सर।
हाँ, दोनों अभी आने वाली है, बहुत जल्दी इसके लिए सूचना जारी होगी cgpsc से।
जी। इसके अलावा जैसे cgpsc की ही बात करें भैया, तो सब इंस्पेक्टर भर्ती परीक्षा का जो मामला चल रहा है कि इसके आवेदन तो भरे जा रहे हैं, इसका प्रारंभिक चरण कब होने की उम्मीद है इसका?
इसका प्रारंभिक चरण नए साल में ही, यानी जनवरी के आप मान के चलिए कि 25 जनवरी के बाद जो भी होगा वो नए साल में ही होगा।
जी।
तो पहला चरण इसका नए साल में शुरू होगा।
जो नापजोख का चरण है, पहला चरण,
हाँ नया हाँ उसके बाद धीरे धीरे प्रक्रिया आगे बढ़ेगी, तो आप इसके हिसाब से तैयारी कीजिए।
ये मतलब देखा जाए तो चुनाव के बाद ही ये कहीं ना कहीं शारीरिक नापजोख का जो चरण है सब इंस्पेक्टर के अभ्यर्थियों का, ये कहीं ना कहीं आप देखेंगे तो पहला चरण जनवरी के एंड में या फरवरी के आसपास आपको उसका शेड्यूल दिया जा सकता है, ऐसा भैया का कहना है।
चुनाव के बाद हाँ। हम्म। बस। हम्म। हम्म।
तो सब इंस्पेक्टर के जो अभ्यर्थी हैं, जिनका लगातार मैसेज भी आता है मेरे पास में, कमेंट भी आते हैं कि कब होगा सर पहला चरण, तो तैयारी में लगे रहिए क्योंकि सब इंस्पेक्टर भर्ती परीक्षा अगले साल पूरी हो जाएगी। अगले साल
हाँ, संभावना बहुत ज़्यादा है इसकी कि अगले साल पूरी हो जाएगी।
जी, तो सब इंस्पेक्टर भर्ती परीक्षा अगले साल पूरी हो जाएगी भैया। तो सब इंस्पेक्टर के अभ्यर्थियों के लिए तो बहुत अच्छी खबर है, और जैसा कि हम पहले भी बोलते आ रहे थे कि सब इंस्पेक्टर भर्ती परीक्षा जो है ये अगले साल पूरी हो जानी चाहिए। तो भैया CGPSC को लेकर के और कुछ खबरें हैं क्या?
CGPSC के लिए तो फिलहाल यही है अभी।
और एक राज्य सेवा परीक्षा का तो आया हुआ है ये।
हाँ, राज्य सेवा के लिए आया। और कैलेंडर की बात करें तो अभी फिलहाल कैलेंडर तो नहीं आने वाला है, क्योंकि अन्य राज्यों की तरह यहाँ पे वैसी व्यवस्था नहीं है। सारी वैकेंसी लगभग राज्य सेवा परीक्षा में ही विभागों से आ जाती है।
जी।
तो अभी कैलेंडर को लेके कोई ऐसा अपडेट नहीं है कि कोई अभी बीच में कैलेंडर जारी होगा।
जी, और ये जो CGPSC की मेंस में जो सिलेबस में बदलाव की बातचीत हो रही थी, जो कि CGPSC ने नहीं किया, CGPSC ने फिर से वही पैटर्न वापस से दे दिया है। खैर अच्छी बात है भैया, लेकिन पारदर्शिता आई है CGPSC में।
हाँ बिल्कुल, अभी जैसे दो इसमें फैसले लिए गए हैं वो बहुत अच्छा है।
जी।
एक तो मूल्यांकन को लेके जो आया कि आ, हर जो कॉपी में जो है उसका मूल्यांकन हर सवाल के हिसाब से मूल्यांकन करता कर रहे हैं, तो एक अच्छा।
जी।
और रिश्तेदारों को लेके जो बात आई है कि अब कोई भी पहले भर्ती में ऐसा परिवार को लेके स्पष्ट नहीं था।
जी।
2021 में जब परिवारवाद और भाई भतीजावाद का मामला उठा था, तो अब उस पर एक सरकार की बड़ी चोट है, ये देखा जा रहा है। अब इसमें यह है कि निकटतम अगर आपका कोई व्यक्ति भी है जिसको आप जान रहे हैं कि वो परीक्षा में बैठ रहा है, तो जो अफसर और कर्मी है पीएससी के, वो भर्ती प्रक्रिया से वहां से वो बाहर हो जाएंगे और उनको घोषणा पत्र देना होगा इसका।
जी। ये बहुत अच्छी बात हुई भैया। अच्छा, इसका मैं इसका अच्छा कवरेज मैंने देखा था आपके, आप ही ने कवरेज किया था इसका, तो मैंने भास्कर में पढ़ा भी था इसका कवरेज को कि
हाँ, तो ये एक पारदर्शिता के लिहाज से ये सरकार का बहुत बड़ा कदम है।
तो कहीं ना कहीं CGPSC की तैयारी करने वाले अभ्यर्थियों के लिए अच्छी खबर है भैया ये।
हाँ, ये अच्छी खबर है।
जो निराशा थी उनके मन में पिछले 3-4 सालों से कि कहीं ना कहीं अच्छे तरीके से एग्जाम नहीं हो पा रहे हैं, प्री में थोड़ी ऊंच नीच हो रही है, मेंस में हो रही है, इंटरव्यू में हो रही है, तो कहीं ना कहीं एकदम पारदर्शिता हुई है। जो अभी रिजल्ट जारी हुआ है पूरे पारदर्शिता के साथ रिजल्ट जारी हुआ है, बहुत शानदार रिजल्ट बना है। तो कहीं ना कहीं भैया आप लोगों का भी सहयोग रहा है इसमें, आप लोगों का भी बहुत बड़ा हाथ रहा है कि बच्चों को आज CGPSC में इतना पारदर्शिता मिला है। तो CGPSC की जो तैयारी कर रहे हैं अभ्यर्थी, एकदम कॉन्फिडेंस के साथ में एकदम मन लगाकर तैयारी करिए, बिल्कुल भी निराश मत होइए, <coughs> क्योंकि CGPSC में अब एकदम पारदर्शिता के साथ ही परीक्षाएं होने वाली हैं। तो प्रारंभिक परीक्षा की डेट जैसा कि आ चुकी है, 9 तारीख को, 9 फरवरी को प्रारंभिक परीक्षा है। तो जो राज्य सेवा परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, लगे रहिए, तैयारी करते रहिए। इसका तो शेड्यूल भी जारी हो चुका है, प्री का भी, मेंस का भी, तो इसके लिए तो कुछ आपको सोचने की आवश्यकता ही नहीं है, तैयारी में लगे रहिए। तो ये हो गई CGPSC की बात। CGPSC से आने वाली वैकेंसीज, जैसा कि भैया ने बताया कि एक आपको उद्योग विभाग में दिखाई देगी, एक आपका कोर्ट मैनेजर का है, सब इंस्पेक्टर भर्ती परीक्षा तो चल ही रही है, इसका तो आवेदन वाला प्रोसेस चल रहा है। इसके बाद प्रारंभिक चरण भैया का कहना है कि फरवरी मार्च के आसपास चालू हो जाएगा ये। अब आते हैं व्यापम में। व्यापम भैया कहीं ना कहीं एक निराशा का कहीं ना कहीं एक माध्यम बन गया बच्चों के लिए, क्योंकि ना तो रिजल्ट आ रहे हैं, जो एग्जाम्स हुए हैं, वार्डन का एग्जाम हुआ उसका रिजल्ट नहीं आ रहा है, और भी एग्जाम्स हुए उसका रिजल्ट नहीं आ रहे हैं, तो ना तो रिजल्ट दे रहा है ना तो एग्जाम ले रहा है। इसका कारण क्या है भैया, पहले तो ये बताइए मुझे।
व्यापम को लेके दो तरह का तथ्य है, एक निराश करने वाला है और एक थोड़ा उम्मीदों भरा है।
जी। जी जी।
तो हम पहले निराश वाले में बात करते हैं।
जी जी।
जैसा कि आपको मालूम है कि औसतन व्यापम से साल भर में भर्ती परीक्षा के रूप में 10-12 भर्तियां करीब आते रही है, लेकिन ये पहली बार है लंबे समय के बाद से कि इस साल व्यापम से सिर्फ मत्स्य निरीक्षक के 70 पदों की ही एक भर्ती आई, नई भर्ती पूरे एक साल में अभी तक।
जी। पूरे एक साल में। जी जी जी।
जो बाकी भर्तियों के लिए जो एग्जाम हुए हैं अभी छात्रावास अधीक्षक और वो पुरानी भर्ती यानी पिछले साल सितंबर अक्टूबर में उसके लिए एडवर्टीजमेंट आया था।
जी जी। पिछले साल की थी। बिल्कुल। जी जी।
तो इस साल अभी सिर्फ मत्स्य निरीक्षक की भर्ती आई और अभी चिप्स से अनुबंध व्यापम का समाप्त हो चुका है।
जी। जी जी।
अब नई एजेंसी की तलाश की जा रही है, तो एनआईसी से संभावना है कि एनआईसी से व्यापम का अनुबंध होगा, उसके बाद ही कोई नई भर्ती होगी और प्रक्रिया अभी चल रही है।
जी।
माना जा रहा है कि इस महीने अनुबंध हो सकता है दिसंबर में।
जी। अच्छा, दिसंबर महीने में। जी।
तो एक तथ्य ये है निराशा करने वाली, और एक बात है कि इस महीना भी व्यापम से अभी कोई परीक्षा नहीं होगी, कोई नई वैकेंसी आएगी, ये पूरा दिसंबर खाली रहने वाला है।
जी। अच्छा, ये महीना भी खाली जाएगा। जी।
अच्छी बात पे अगर हम बात अगर करें तो जनवरी लास्ट से अभी अनुबंध होने के बाद डाटा कुछ अपडेट होगा, उसके बाद जनवरी लास्ट से और फरवरी में कुछ विज्ञापन निकलेंगे, कुछ भर्तियों के नई वैकेंसी, जिसमें आबकारी आरक्षक, ADO, sub inspector sorry sub junior engineer के अलावा एनआरडीए और न्यायालयिक प्रयोगशाला, विज्ञान प्रयोगशाला में वैज्ञानिक अधिकारी के पोस्ट के लिए भर्तियां आएंगी।
जी। जी जी। जी जी। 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 Junior engineer. जी जी। जी।
तो ये जनवरी के आखिरी से और फरवरी के शुरुआत से कुछ भर्तियां निकलनी शुरू हो जाएंगी।
जी।
और इस बीच फिर परीक्षाओं का जो शेड्यूल है, कुछ परीक्षाओं का खासकर प्रयोगशाला परिचारक, जिस पर सबकी नजरें हैं, आ
जी। जी जी। सबकी नजरें हैं। प्रयोगशाला परिचारक के तो इतने कमेंट आए हैं ना अभी यूट्यूब चैनल में हमारे कि प्रयोगशाला परिचारक कब होगा, तो उसका तो खासकर हमारे जो दर्शक हैं, हमारे जो बच्चे जुड़े हैं, उनको तो बिल्कुल बता दीजिए भैया कि कब होगा वो।
880 पदों के लिए जैसा पता है कि सात लाख से ज्यादा आवेदन आए।
जी जी।
हायर एजुकेशन से व्यापम को जानकारी दे दी गई है, प्रस्ताव पहले ही दे दिया। संभावना थी कि इस अगस्त सितंबर में ये परीक्षा होने वाली थी।
जी, आई भी थी, जी।
हाँ, वो व्यापम ने तैयारी भी कर ली थी, लेकिन अनुबंध खत्म होने के कारण फिर ये मामला खत्म हो गया।
जी, ओके।
व्यापम ने तैयारी लगभग कर ली है।
जी।
जैसे ही अनुबंध होता है तो मालूम मतलब हम ये कह सकते हैं कि फरवरी में प्रयोगशाला परिचारक की भर्ती परीक्षा व्यापम से होगी।
जी। मतलब कारण चिप्स के अनुबंध खत्म होने का था, वरना अभी तक ये परीक्षा हो जाती।
अन हाँ, परीक्षा हो जाती क्योंकि सभी तैयारी कर ली गई थी।
तो जी, एक बार तो बीच में आपका ही कवरेज मैंने पढ़ा भी था कि एग्जाम बस होने ही वाला है वो प्रयोगशाला परिचारक का।
हम्म।
तो अनुबंध खत्म होने के कारण ही कहीं ना कहीं ये एग्जाम डिले हुआ है। तो तैयारी करते रहिए, प्रयोगशाला परिचारक के बहुत सारे पद आए थे, तैयारी करते रहिए। इसीलिए मैं भैया के साथ आज उपस्थित भी हुआ हूं कि आप लोग जो थोड़े से निराश हो गए हैं ना, निराश मत होइए, क्योंकि देखिए कहीं ना कहीं पत्रकार जो होते हैं उनकी कहीं ना कहीं पहुंच होती है कि वो अंदर तक की खबरों तक अपनी पहुंच रखते हैं। तो भैया का आज यहाँ पे मैंने बोला कि आइए बच्चों को जो निराश हैं बच्चे वैकेंसीज को लेकर के, एग्जाम को लेकर के, उनके अंदर थोड़ा सा जोश भरिए कि वो तैयारी में लग जाएं, क्योंकि अचानक से अगर ऐसे एग्जाम्स की डेट आएंगी ना तो जो बच्चे अभी निराश है, अपना समय बर्बाद कर रहे हैं, उनके साथ दिक्कत हो जाएगी।
नहीं, इसमें एक बात है कि तैयारी करते रहिए।
जी।
अनुबंध होने के बाद मतलब भर्तियां लगातार अभी आएंगी, फरवरी से लेकर अप्रैल तक।
जी, लगातार एग्जाम होंगे।
मतलब हाँ, लगातार अभी एग्जाम होंगे, क्योंकि अप्रैल के बाद से एंट्रेंस एग्जाम का दौर शुरू हो जाता है जनरली व्यापम से।
जी। जी।
तो एंट्रेंस एग्जाम अप्रैल से लेकर, अप्रैल लास्ट से लेकर और जुलाई के आसपास तक में बहुत सारी परीक्षाएं एंट्रेंस की होती है, जिसमें इंजीनियरिंग टेस्ट है, पॉलिटेक्निक टेस्ट है वगैरह वगैरह।
जी। जी।
तो इस बीच में एग्जाम थोड़े रुके रहेंगे।
मतलब देखा जाए तो जनवरी से मार्च अप्रैल तक लगातार एग्जाम चलेंगे।
हाँ, लगातार एग्जाम होंगे और नई वैकेंसी आएगी।
जी।
और एक बात यहाँ पे ये भी है कि जो आठ रिजल्ट अभी करीब बड़ी परीक्षाओं के रुके हुए हैं व्यापम से, वो रिजल्ट भी जनवरी के आखिरी में जारी होंगे, जिसमें मुख्य रूप से सेट का रिजल्ट है।
जी, जी, जी। अच्छा।
सेट भी बहुत लोगों ने दिया हुआ है, एक लाख से ज्यादा उम्मीदवार बैठे हैं।
चलिए, बहुत हाँ, बहुत अच्छी, ये तो खबर बहुत अच्छी है। और एक और वैकेंसी भी है जिसका इंतजार कर रहे हैं बच्चे, एडीईओ। ये तो आप बोल रहे हैं क्या आएगा, तो ये मैं बच्चों को बोल दूं कि आएगा ही ये।
हम्म। हाँ, एकदम कंफर्म व्यापम को प्रस्ताव मिल चुका है पहले से ही और तैयारी भी कर ली गई है, तो ये भर्ती आएगी।
तो एडीईओ के लिए भी बच्चे बहुत इंतजार कर रहे हैं। एडीईओ का लगातार पिछले 2-3 साल से इंतजार चल रहा है बच्चों का। तो एडीईओ की तैयारी जो बच्चे कर रहे हैं, क्योंकि बीच में हो गया था कि आएगा ही ये, बहुत जल्दी दिखेगा आपको, तो जनवरी में ये वैकेंसीज आपको दिखाई दे सकती है। एडीईओ की वैकेंसी आपको जनवरी में दिखाई दे सकती है।
आबकारी आरक्षक।
आबकारी आरक्षक की वैकेंसी आपको दिखाई दे सकती है, देगी ही, जहां तक है भैया का कहना कि देगी ही। तो एडीईओ की जो तैयारी कर रहे हैं ना बच्चे, वो भी लगे रहिए भाई, एडीईओ का भी आपको वैकेंसी दिखाई देगा। वैकेंसीज आएंगी, तैयारी करिए, क्योंकि जनवरी के बाद फिर लगातार आपको समय नहीं रहेगा। आप फॉर्म भरिए, एग्जाम दीजिए वाला चलेगा, हर सप्ताह लगातार एग्जाम होंगे लग रहा है।
अब इसमें दो बातें यहाँ पे और बताना चाहूंगा कि भर्ती का प्रपोजल व्यापम को मिला है।
जी जी।
अगर अनुबंध होने में देरी होती है और कुछ होती है तो ऐसा नहीं है कि भर्ती डिले होगी, हो सकता है कि ट्रांसफर होकर CGPSC को आ जाए, क्योंकि इससे पहले एसआई भर्ती जो अभी 341 पदों की भर्ती निकली है CGPSC से, वो पहले व्यापम से होने वाली थी।
जी। जी। अच्छा। जी जी। जी। व्यापम लिया था, बिल्कुल।
ऑन ईयर होने से पहले ये पूरा मामला बिगड़ा, वो तैयारी कर लिए थे कि मतलब दशहरा के आसपास वो निकलने वाला था।
जी, जी। जी। जी, जी।
तो आप तैयारी कीजिए कि अगले एक दो महीने में ये सब वैकेंसी आ रही है, अगर अनुबंध नहीं भी होता है तो संभावना है कि दूसरे जगह से भी आएगी।
जी। बढ़िया, तो ये तो अच्छी खबर है, जैसे एसआई का किया इन्होंने, क्योंकि एसआई का पिछले साल व्यापम लिया था एग्जाम, इस साल CGPSC ले रहा है एग्जाम।
हाँ, ऐसा ही क्या किया तो संभावना, हाँ CGPSC ले रहा है, तो संभावना एग्जाम होने की है कि जनवरी के आखिरी में और फरवरी से शुरू होगा, जो भी नई वैकेंसी है।
जी, जी। जी, जी। ये एग्जाम का दौर चलने वाला है, मतलब कहीं ना कहीं जनवरी से।
हाँ, चलने वाला है। बस ये दिसंबर थोड़ा सा कठिन है, इसको काट लीजिए, तैयारी में काटिए।
हाँ, मतलब पढ़ाई करते रहिए, तैयारी में काटिए, लेकिन तैयारी छोड़िए मत, तैयारी में काटिए।
हाँ।
एक दो और वैकेंसीज का बच्चों को बेसब्री से इंतजार है सर। एक तो शिक्षक भर्ती परीक्षा की बात करूंगा, बच्चे तैंतीस हजार पदों पर जो घोषणा हुई थी, फिर वो अचानक से गायब हो गई, तो वो तैंतीस हजार पदों पर जो घोषणा हुई थी शिक्षक भर्ती परीक्षा की, वो उसका क्या है?
हम्म। हम्म।
कुछ संभावना लग रही है कि अगले साल कुछ भर्तियां हो सकती हैं या मामला ठंडा है? क्या कारण है कि ये भर्ती रुक गई अचानक से?
स्कूलों में टीचर के तो काफी पद खाली है, जैसा सबको पता है और घोषणा भी की गई थी।
बिल्कुल जी, जी।
बीच में अभी ये बीएड और डीएलएड का जो विवाद उठा, इस इस कारण से भी बहुत सारी भर्तियां प्रभावित हुई है। इसमें टीचर जो भर्ती है वो प्रभावित हुई है।
जी, जी। जी।
तो ये हम मान के चल रहे हैं कि नए साल में, अगले साल एक टीचर भर्ती भी आएगी, ना सिर्फ यहाँ छत्तीसगढ़ में ही, जैसे दूसरे स्टेट में भी जो ओपन रहता है, जैसे बिहार में हम बात करें तो बिहार में भी टीचर की बहुत बड़ी संख्या में वैकेंसी आने वाली है और वो ओपन ही रहता है, तो उसकी तैयारी भी करते रहिए।
जी, जी। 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 जी, जी। जी, जी। बिल-, बिल्कुल, तो टीचर भर्ती और टीचरों के तो बहुत पद खाली है भैया, मतलब सत्तर पचहत्तर हजार पद खाली टीचरों के।
हाँ, बहुत सारे पद खाली हैं। हाँ, यहाँ के अलावा मैं बताया कि बिहार में भी आएगा और सेंट्रल में भी, जैसे एकलव्य में मान के चलिए और सेंट्रल स्कूल वगैरह में भी चलिए, सब जगह कहीं ना कहीं पद खाली हैं।
जी, जी। जी।
तो ये सब वैकेंसी आ रही है, तो आप टीचर की तैयारी करते रहिए,
क्योंकि टीचर भर्ती परीक्षा का ना बच्चे बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं भैया, क्योंकि टीचर भर्ती परीक्षा का बीच में एकदम अचानक से शिक्षा मंत्री जो उस समय थे हमारे बृजमोहन अग्रवाल,
अगले साल आपको मौका मिलेगा ये सब भर्ती का। तो
क्योंकि है ना उस समय घोषणा अचानक से उन्होंने कर दी कि होने वाली है, अचानक भयानक से टेट का एग्जाम हो गया, फिर अचानक से इसमें थोड़ा सा ब्रेक लग गया, फिर अभी खबरें आ रही हैं कि इसके बारे में कुछ बोल ही नहीं रहे हैं, और बहुत सारे बच्चे संघर्ष भी किए लगातार, उसमें स्ट्राइक किए, फिर भी कोई असर नहीं दिख रहा है।
हम्म।
तो कहीं ना कहीं लग रहा है कि अगले साल
एक एक इसमें ये भी तथ्य है कि तैंतीस हजार पद की वैकेंसी है, लेकिन तैंतीस हजार एक बार में नहीं निकलेगी, तो वो थोड़े टुकड़े में मान के चलिए कि पंद्रह से बीस हजार पोस्ट आएंगे, तैंतीस हजार और ये प्रपोजल भी गया है उसमें, तो भर्ती उम्मीद कीजिए कि नए साल में ही।
एक बार में नहीं निकलेगा। बिल्कुल। जी, जी। जी, जी। जी, जी। भर्ती होगी, लेकिन अगले साल मतलब मई जून जुलाई तक भी हो सकती है, कोई बड़ी बात नहीं है।
हाँ, मैं हाँ उससे पहले भी आ सकती है, बस तैयारी करते रहिए, निराश मत होइए।
जी। मतलब नए सत्र में ही कहीं ना कहीं भर्ती होगी शिक्षकों की, अब होगी जो नए सत्र में होगी।
हाँ, अब हाँ नए सत्र में ही जो भी होगी।
जी, जी। तो ये कुछ व्यापम के एग्जाम्स थे। इसके अलावा जो अगर मैं इंजीनियरिंग विभाग में बोलूं सर, तो जो सिविल इंजीनियरों के लिए भी कुछ पोस्ट आने की उम्मीद है, जैसा कि आपने जेई का बताया था।
हाँ, अभी बताया कि अभी जेई का पोस्ट है, फिर एनआरडीए में भी जो वैकेंसी अभी निकलने वाली है 96 पदों की, उसकी परीक्षा भी के लिए भी मंजूरी मिल गई है विधि विभाग से, तो संभवतः ये व्यापम से ही परीक्षा होगी।
जी जी। जी जी। जी जी।
उसमें भी इंजीनियरिंग के लिए पोस्ट है, जनसंपर्क का पोस्ट है, सहायक ग्रेड तीन के पोस्ट है।
अच्छा। जी।
और एक अच्छी बात है कि सहायक ग्रेड तीन के अलग अलग विभागों के लिए भी भर्ती व्यापम से होने वाली है, सहायक ग्रेड तीन की, जिसमें बड़ी संख्या में लोग शामिल होते हैं, युवा शामिल होते हैं, तो ये भी आने वाली है।
अच्छा। जी जी। जी। तो भर्तियाँ लगातार मिलेंगी।
अभी लगातार
नया साल कहीं ना कहीं आप लोग को भर्तियों का साल दिखाई देगा, भर्तियाँ लेकर के आएगा बहुत सारा।
हम्म।
और अभी व्यापम के जो रिजल्ट का भी वेट कर रहे हैं, रिजल्ट भी जारी हो जाएगा। अनुबंध खत्म हो गया था चिप्स से, नई एजेंसी की तलाश है और जैसे ही नई एजेंसी मिलती है करीबन करीबन मामला सेटल हो ही रहा होगा भैया।
हाँ, मामला मान के चलिए कि 10-15 दिन में ये सारा कुछ हो जाएगा।
डेटा वगैरह अपडेट होगा तो फिर रिजल्ट वगैरह भी जारी होंगे और नई वैकेंसीज भी आएँगी। तो नया साल जो है आप लोगों के लिए बहुत सारी भर्तियाँ लेकर के आएगा। अब उन भर्तियों में आपको चयन लेना है तो उसके लिए तैयारी तो करनी पड़ेगी। तो बिल्कुल आप नेगेटिविटी जो है ना उससे दूर निकलिए, आप थोड़ा पॉजिटिविटी की ओर आइए, तैयारी में लगिए। नया साल आपको जरूर सिलेक्शन दिलाएगा, नया साल में जरूर आपका चयन होगा। तो भर्तियाँ तो आएँगी, तो बच्चे जो निराश थे वो कहीं ना कहीं थोड़ा समझिए बात को कि कुछ कारण से भर्तियाँ रुकी हैं, कुछ कारण से रिजल्ट रुके हुए हैं। भर्तियाँ होंगी, रिजल्ट भी जारी होंगे, जैसे वार्डन का रिजल्ट भी अभी पेंडिंग है, वो रिजल्ट भी जारी होगा, और भी रिजल्ट पेंडिंग है, वो रिजल्ट भी जारी होंगे। कारण से ये सब में रुकावट आई है तो वो कारण जैसे ही हटेगा, तकनीकी कारण है वो।
वो तकनीकी कारणों से ही।
अब किसी के हाथ में ऐसा था नहीं, चिप्स से अनुबंध खत्म हुआ तो टेक्निकल इश्यूज थे जिसके कारण से वैकेंसीज रुकी हैं, रिजल्ट रुके हैं। तो जल्द ही आपको इसमें एक अच्छी खबर दिखने वाली है। ये साल दिसंबर आप जान ही रहे हैं, कहीं ना कहीं दिसंबर चालू हो गया है, दिसंबर अब खत्म होगा, जनवरी से आपको कहीं ना कहीं अच्छी खबरें ही मिलेंगी। तो भैया का एक चैनल भी है जहां पे ये नई वैकेंसीज को लेकर के बातचीत भी करते हैं, आप उस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, एजुकेशन रिपोर्टर के नाम से है चैनल। तो मैं कमेंट में आ, पिन करा दूंगा वो जो चैनल का लिंक है, आप वहां पे जाके उस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। भैया का कवरेज पूरे रायपुर में रहता है, शिक्षा के क्षेत्र में जो भी आप न्यूज देखते आए हैं, रोजगार के क्षेत्र में जो भी आप कटिंग देखते हैं न्यूज़पेपर का, जो भी आप टेलीग्राम चैनल में अलग अलग कोचिंग वाले जो डालते रहते हैं, वो कहीं ना कहीं कवरेज भैया का ही रहता है। तो इस क्षेत्र में लगातार पंद्रह साल करीबन हो गए भैया आपको, पंद्रह साल हो गए एजुकेशन के फील्ड में काम करते हुए इनको, तो इनकी खबरें कहीं ना कहीं बहुत पुख्ता रहती हैं।
एजुकेशन।
और मैं भी जो आपके सामने खबर लेके आता था, इनसे बातचीत करके ही लेके आता था। मैं आपको बोलता था कि हमारे जो सोर्स हैं, हमारी जो, हमारे जो परिचित हैं, हम उनसे खबरें लेकर के आते हैं, आपको बताते हैं। तो मैं आज उन सोर्स को आपके सामने स्वयं ही ले आया हूं जहां से हम खबरें लेकर के आते हैं। तो आपके सामने प्रत्यक्ष ही मैं ले आया, आप उन्हीं से बात कर लें, वही आपसे सारी बातें कर लें ताकि आप लोग पढ़ाई में लगें। तो भैया के चैनल को भी आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे कि आपको खबरें मिलती रहें, टाइम पे मिलती रहें। तो नई वैकेंसीज को लेकर के और रोजगार को लेकर के बहुत सारी खबरें इनके चैनल में आते रहेंगी। तो एजुकेशन रिपोर्टर के नाम से इनका जो चैनल है, मैं कमेंट बॉक्स में करा दूंगा उसको पिन, वहां पर जाके आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं और तैयारी में लग जाइए। तो मैंने जो वादा किया था कल कि मैं आऊंगा, भैया के साथ आऊंगा और आपको सारी वैकेंसीज के बारे में जानकारी दूंगा, तो मैंने वो जानकारी आप तक पहुंचाई है। तैयारी में प्लीज तैयारी में लग जाइए, बिल्कुल भी नेगेटिविटी मत लाइए अपने अंदर में। ऐसे व्यक्तियों से दूर रहिए जो आपको बोलते हैं वैकेंसीज नहीं आएंगी, ये है वो है, तो उनसे दूर रहिए, तैयारी में लगिए। अगला साल आपको जरूर नौकरी देगा, एक एक नौकरी नहीं। और ऐसा स्थिति बना लीजिए कि दो तीन नौकरियां आपको मिल जाए, आपके फिर चॉइस में हो कि सर ये भी हो गया है वो भी हो गया, कौन सा ज्वाइन करूं। ऐसी स्थिति आपको कहीं ना कहीं उत्पन्न करनी है अगले साल आपके साथ। तो भैया का बहुत बहुत धन्यवाद भैया। तो कहीं ना कहीं आप लोगों के लिए बहुत ही लाभदायक रहा हो, मैं ऐसी आशा करता हूं। तैयारी में लगिए। ठीक है भैया, धन्यवाद भैया।
बाय।